न घर के न घाट के। ड्रामे तो आपने बहुत देखे होंगे, ज़िंदगी में कई धोखेबाजों से वास्ता भी पड़ा होगा, बहुत से मसखरे और बहरूपिये भी नज़र से गुज़रे होंगे, मगर आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक ऐसा बहरूपिया जिसने बहरूप और धोखेबाजी में मज़हब का तड़का भी खूब लगाया है। अपने हमनवाओं की आंखों में धूल झोंकने और लोगों की हमदर्दियां हासिल करने के लिए ये शख्स न जाने क्या क्या ड्रामे करेगा। कभी pakistan मुखालिफ रैलियों में शामिल, कभी मुल्की अमलाक पर कब्ज़े की कोशिश करने वाले मुल्क दुश्मन शरपसंद अनासर की झोली में, कभी भूख हड़ताल का शोशा तो कभी मुल्क जाम करने की धमकी। जी हाँ, आपने दुरुस्त पहचाना, यह है pakistan में एक shia तंजीम मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन यानी कालअदम सिपाही मोहम्मद के सरबरा raja nasir abbas। इनको कैमरे में आने का शौक़ इस कदर है कि कभी फ़ौज को इख्तिदार संभालने की दावत देते हैं और हालात के तेवर बदले तो गरगट की तरह रंग बदला और सरकारी इदारों के ख़िलाफ़ हर्जा सराइयाँ शुरू कर दी। फिस्क व फसाद फैलाकर ख़ुद को बरीउज़्ज़िम्मा करार देते हैं तो कभी अपने जलसों में मुल्क की ईंट से ईंट बजाने और बंदूक उठाने की धमकियाँ भी देते हैं। अपनों के हलकों में ही रुसवा होने के बाद मौसूफ़ ने रुख किया इस्लामाबाद की सड़कों का और लगे भूख हड़ताल करने। मगर ये क्या, मज़हब में तकिया तो था ही, मगर shia हलकों और अवामी सतह पर अपनी गिरती हुई साख को देखते हुए अब लोगों की तवज्जो हासिल करने के लिए भूख हड़ताली कैंप लगा बैठे। भूख हड़ताली कैंप क्या था? एक बैनर पर दर्ज इबारत, मगर मौसूफ खूब खानों से मुस्तफ़ीद होते रहते। चंद रोज़ के नाम निहाद भूख हड़ताली कैंप का भांटा फूट गया तो कहने लगे कि ये अलामती भूख हड़ताल है। इस सादगी पे कौन न मर जाए ए खुदा। अलामती भूख हड़ताल करार देने की वजह ये बनी कि shia रहनुमा साजिद नकवी और दीगर shia पेशवाओं ने नासिर अब्बास की चालबाजियों और धोखाधड़ी को देखते हुए आवाज़ उठाई कि भूख हड़ताल के बावजूद नासिर अब्बास साहब के चेहरे पर कोई फाका कशी के आसार नज़र नहीं आते। बस क्या था, राजा साहब को मुरझाई हुई सूरत बनाने में भला क्या देर लगती।
मौसूफ़ तकिया एक्सपर्ट जो ठहरे, अलामती भूख हड़ताल से गोया अपने ऐलानिया खाने पीने का जवाज़ निकाल ही लिया। मगर शियों के दूसरे फरीकैन की जानिब से अब भी वही आवाज़ आई तो राजा साहिब की फ़िल्म फाइनल राउंड में दाखिल हो गई और दौरान खिताबत आंखें मूंद कर स्टेज पर गिर पड़ने की पूरी अदाकारी ही कर दिखाई। और इस ड्रामे को भी फलाप होता देखकर raja nasir abbas हो गए जज्बाती और कर दिया 22 जुलाई को मुल्क जाम करने का ऐलान। मगर 22 जुलाई का दिन भी गुजर गया और मुल्क भर में चंद सैकड़े अफराद भी मौसूफ़ के ड्रामे का हिस्सा न बने और यूं ये ड्रामा जग हंसाई का सामान बना रहा। अब न जाने नासिर अब्बास को आइंदा कौन सा अछूता हरबा इस्तेमाल करने की सूझेगी। वैसे तो raja nasir abbas की इस फनकारी में महारत का एतराफ़ तो सभी को होगा, मगर हाँ नाजरीन, जहन नशीन रहे कि ये बहरूपिये पल में तौला और पल में मासा होते हैं। आज मुल्क की मोहब्बत में सरशार होने का दावा करेंगे, जान लुटाने की बात करेंगे और पुरअमन होने के ढंके भी बजाएंगे, मगर हकीकत में अपने अमल से कूफियों के नक्शे कदम पर चलते हुए कत्ल हुसैन की तरह मुकर जाएंगे। अरे जनाब, मज़हब में तकिया, अकीदे में कतमान, मौक़फ़ में तज़ब्ज़ुब और ज़बान बयान में तज़ाद, अपनों से भी धोखा, लोगों की आंख में भी धूल झोंकने की नाकाम कोशिश। कब तक यूं तमाशा बने रहेंगे साहब? कभी तो eran मुस्तामिल टिश्यू पेपर की तरह आपको भी वैसे ही फेंक देगा जैसे कि आपके चहीते और मुख्तदा ग़ुलाम रज़ा नकवी को फेंक दिया था। अरे सुनिए तो, ये मुल्क pakistan है, यहाँ का खाते हो तो यहीं के वफ़ादार रहो, वरना न घर के रहोगे न घाट के।